इंडिया और South Africa के बीच सेंचुरियन में पहला टेस्ट खेला जा रहा है, लेकिन जिस एक बल्लेबाज का नाम सबसे ज़्यादा लिया जा रहा है वो बल्लेबाज कोई और नहीं बल्कि KL rahul है। पहले दिन भी KL rahul 70 रन बना के नाबाद लौटे थे और अब दूसरे दिन तो उन्होंने 101 रनों की शानदार पारी खेल दी है, शतक लगा दिया है और ये प्रूफ कर दिया है कि जो लोग उन्हें ट्रोल कर रहे थे वो लोग बहुत गलत थे। KL rahul एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो टेस्ट में, टी ट्वेंटी आई में या फिर ओडीआई में किसी भी नंबर पे आके बल्लेबाजी कर सकते हैं और सेंचुरी भी लगा सकते हैं। तभी तो जहां बड़े-बड़े बल्लेबाज नहीं चले वहां KL rahul आए और शतक लगाकर चले गए और उनके शतक के बदौलत ही 245 रन पहले इनिंग में इंडिया बनाने में कामयाब हो पाई। आपको बता दें कि जब पहला दिन चल रहा था तो KL rahul बल्लेबाजी कर रहे थे, वहां पर रबाडा ने 5 विकेट ले लिए थे, बुमराह और KL rahul बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन मार्को यानसन जब गेंदबाजी करने आए तो वहां पे उन्हें विकेट ही नहीं मिल रही थी। इससे मार्को यानसन तिलमिला गए और वो स्लेजिंग पे उतर आए। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, KL rahul को स्लेज करने में लग गए मार्को यानसन। उन्होंने कुछ KL rahul से कहा ताकि उनका थोड़ा सा ध्यान इधर उधर हो, कंसंट्रेशन बिगड़े और KL rahul अपने विकेट दे दे, क्योंकि South Africa के गेंदबाजों को पता था, South Africa की टीम को ये चीज़ पता थी कि अगर KL rahul सबसे बड़ी दीवार है उनके रास्ते में, अगर KL rahul का विकेट वो ले लेते हैं तो फिर तो सारे बॉलर ही बचते और कल ही इंडिया की पारी समाप्त हो जाती। लेकिन KL rahul ने बहुत ही प्यारा जवाब दिया है, कुछ बोला नहीं उन्होंने। जैसा कि KL rahul cool, calm and compose nature के लिए जाने जाते हैं पिच पे, वही रिएक्शन दिया KL rahul ने। जब मार्को यानसन ने KL rahul को स्लेज करने की कोशिश करी, उन्हें कुछ कहने की कोशिश करी, तो KL rahul ने हल्के से स्माइल पास करी और आगे बढ़ गए और आज उन्होंने शतक लगा दिया है। KL rahul के शतक के बदौलत ही इंडिया 245 रन बना पाई, वरना इंडिया का बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल होता जिस हिसाब से सारे बल्लेबाज जल्दी जल्दी आउट होकर गए। हमने कल से देखा है कि South Africa के जो गेंदबाज है बहुत ज़्यादा माइंड गेम्स खेल रहे थे। शार्दुल ठाकुर को बाउंसर पे बाउंसर मारे जा रहे थे, KL rahul को भी बाउंसर मारने की कोशिश करी थी, शार्दुल ठाकुर के तो सिर पे चोट लगी थी, हाथ पे चोट लगी थी। उसके बाद फिर शार्दुल ठाकुर का विकेट लेने में कामयाब भी रहे रबाडा। बार बार उन्हें बाउंसर मारा जाता, बार बार उनका कंसंट्रेशन खराब करने की कोशिश की जाती, लेकिन शार्दुल ठाकुर का कंसंट्रेशन तो खराब हो पाया था, लेकिन KL rahul को टस से मस नहीं कर पाए South Africa के गेंदबाज। आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ साथ toofan sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें।